आइए फ्रेंड्स, देखेंगे बीपीएससी 3 और 4 का सिलेबस। 3 ऑलरेडी आप लोग तैयारी कर रहे होंगे और कुछ दिनों के बाद आपका एग्ज़ाम होने वाला है, तो ये इम्पोर्टेंट है तैयारी 4 के लिए। तो देखिए चयन प्रक्रिया है जो लिखित परीक्षा आप लोग का ऑलरेडी है, ये आपको नहीं देखना, ये 1 टू 5 के लिए है। तो आगे हम लोग डायरेक्ट बढ़ते हैं 9 टू 10। तो देखिए यहाँ 9 टू 10, यहाँ सिलेबस जो है आप लोग बोल रहे हैं सिलेबस क्या होगा। तो देखिए टोटल आप लोग को पता है कि ये जो है विषय एवं सामान्य है। टोटल आपका क्वेश्चन जो होंगे वो होगा एक सौ मतलब बीस का होगा, 2 घंटा का समय होगा। और ये आपका माध्यमिक विद्यालय के अध्यापकों के लिए मतलब वर्ग जो है 9 और 10 के लिए 2 भाग में होंगे, मतलब प्रथम भाग 1 और भाग 2 में 2 पत्र होंगे, पत्र 2 भाग में होंगे जो भाग 1 और भाग 2 होंगे, यानी 2 पार्ट में। तो आइए देखते हैं क्या हो है। तो देखिए यहाँ डायरेक्टली लिखा हुआ है एक, एक भाग 1 जो होंगे वो एक मतलब 80 प्रश्न होगा और भाग 2 जो होगा 40 प्रश्न होगा। ये आपको यहाँ भी देखना, कुल अंक की संख्या भी 80 और इसका भी 40। तो यहाँ भाग 1 में देखेंगे तो एक विषय पत्र है, उम्मीदवारों द्वारा इन पत्रों में से किसी एक पत्र का चुनाव किया जाना है, चाहे हिंदी हो, उर्दू हो, जो भी हो, संस्कृत, अरबी, फारसी, विज्ञान, गणित, जो भी जो भी ठीक है विषय का अध्यापक बनने वाले हैं वो भाग 1 रहेंगे। और भाग 1 में आपको IT प्रश्न आएंगे, टोटल क्वेश्चन IT रहेगा, टोटल नंबर भी IT. अब देखेंगे यहाँ कि आपका सिलेबस में क्या पढ़ना है। तो विषय यहाँ लिखा हुआ है, विषय पत-, पत्र माध्यमिक, माध्यमिक विद्यालयों के विषयों के पाठ्यक्रम बिहार विद्यालय परीक्षा सम-, समिति एनसीईआरटी पढ़ना है। देखिए एनसीईआरटी के जिक्र किया हुआ है, से संबंधित होंगे। और आगे क्या होंगे तो आगे बताते हैं, लेकिन इसका स्तर उम-, उम्मीदवार, ठीक है, उम्मीदवार हेतु निर्धारित न्यूनतम अर्हता के, अर्हता के आलोक में होगा। आप ये समझ गए। अब आइए यहाँ पे अगर हम लोग देखें नेक्स्ट में, तो यहाँ हम, हम लोग को मिलता है सेकेंड में, सेकेंड भाग जो है, तो सेकेंड भाग एक सामान्य अध्ययन पा-, पत्र है जिसके प्रश्न माध्यमिक विद्यालय के पाठ्यक्रम से संबंधित होंगे, लेकिन इसका स्तर जो है उम्मीदवार हेतु निर्धारित न्यूनतम अर्हता के आलोक में होगा। इसमें क्या होगा? तो प्राथमिक गणित, ठीक है, गणित होंगे, सामान्य जागरूकता होगा, सामान्य विज्ञान और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन और यहाँ भूगोल भी शामिल हैं। ये आपका रहा नाइन टेन का। यहाँ कहीं जगह भी आपको जिक-, जिक्र नहीं किया गया है कि यहाँ पे आपको यही पढ़ना है। अब समझ सकते हैं कि कितना वास्ट होगा। क्वेश्चन जैसा पूछा गया पिछले टी आर ई टू में, तो आपको यहाँ पे जो है हम लोग का इंग-, जो इंग्लिश पेपर है उन लोग के लिए बता रहे हैं कि एक I T मतलब I T था जो आपको विषय से संबंधित था, जिसमें से ग्रामर बीस मतलब पंद्रह से बीस क्वेश्चन आया था, पंद्रह क्वेश्चन लगभग आया था। तो मान लेते हैं इस बार पंद्रह से बीस, पंद्रह मतलब बीस से पच्चीस क्वेश्चन आएंगे। बाकी जो है आपका लिटरेचर से रहेगा। अब लिटरेचर में क्या होगा बता रहे हैं। लिटरेचर में जो है आपका अलेवन ट्वेल्व जो है आपको पढ़ना है, अलेवन ट्वेल्व का लिटरेचर। उसके अतिरिक्त आपका ग्रेजुएशन में जो भी है सिलेबस पढ़े हैं ग्रेजुएशन में डिग्री और एमए में, और जो ये नेट लेवल का क्वेश्चन आएंगे ये समझ लेना, तो ये रहेंगे, ठीक है, यही है आपको तैयारी करना है। अब बात रह गया जीके की, मतलब जिसको हम लोग जीएस या सामान्य अध्ययन, अध्ययन पत्र है उससे बात करते हैं। तो इसे चालीस क्वेश्चन रहेंगे और चालीस क्वेश्चन जो रहेंगे वो आपको यहाँ बता दिया गया। आप अलेवन और ट्वेल्व की बात करते हैं। अलेवन ट्वेल्व में भी सेम है, कुछ अलग नहीं है। इसमें भी वही होगा जो आपको यहाँ पे भाषा जो दिया गया है, ये जो आपको कोई भी भाषा से आप हैं या कोई सब्जेक्ट से हैं तो ये भाग वन रहा जो IT प्रश्न आएंगे। और अगर हम बात करें भाग टू की, तो भाग टू में जो है आपका वही सामान्य अध्ययन रहेंगे, जिसमें से आपका यह मेन टॉपिक जो है आपको यहाँ भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन एवं एवं भूगोल शामिल रहेंगे। तो दोनों लगभग एक ही है, बट यहाँ इसमें भी वही जिक्र किया गया है।
जिक्र किया है कि एनसीईआरटी ही होंगे। अब यही कहाँ पर यहाँ कुछ ऐसा दिया नहीं है कि आपको पढ़ना क्या है। तो आपको पिछले बार जैसा प्रश्न आया था वो लेवल आपका 450 ईस्वी से लेकर आपको पूरा मॉडर्न एज तक आपका पोस्ट मॉडर्न एज तक आपका क्वेश्चन आया था, ठीक है। तो यही आपको स्टडी करना है, यानी पूरे ग्रेजुएशन लेवल, यानी पूरे आपको इंग्लिश लिटरेचर कवर करना है और अलेवन ट्वेल्व भी आपको कवर करना है, या नाइन टेन भी आ सकता है, जिसमें से आपको एन सी आर टी या S C E R T अध्ययन करना है। समझ में आ गया? वीडियो में नया है तो लाइक और शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ताकि हम हर एक टॉपिक को एमसीक्यू करने वाले हैं, topic by topic. Thank you.